आप सभी को राम राम। मैं आचार्य किशन महेश्वरी आज आप सभी को आने वाली Janmashtami के पावन पर्व के विषय में एक अद्भुत जानकारी और कैसे मनाएं भगवान कृष्ण का जन्म और कैसे उन्हें रिझाएं और कैसे करें उनको प्रसन्न। कब है? 26 अगस्त 2024 वार सोमवार को Janmashtami. Janmashtami यानी कृष्ण जी भगवान का जन्म जब रोहिणी नक्षत्र आता है तभी होता है। 26 की शाम को 8 बजे के आसपास रोहिणी नक्षत्र प्रवेश करेगा, जिससे उनका जन्म बारह बज के एक मिनट पर होगा। अब आपको मैं बताता हूँ रोहिणी नक्षत्र की एक विशेष बात। देखिए, रोहिणी नक्षत्र में जिस भी जातक का जन्म होता है वो भाग्यवान होता है, क्योंकि चंद्रमा उस दिन उच्च का होता है। आप अपनी पत्रिका में देखिए आपका जन्म किस नक्षत्र में। अगर रोहिणी नक्षत्र में किसी भी जातक या जातिका का जन्म होता है तो वो धन धान्य से परिपूर्ण होता है और बहुत ही भाग्यवान होता है। अब आपको बताते हैं कृष्ण जी भगवान का जन्म उत्सव कैसे मनाया जाए। देखिए, सबसे पहले अगर घर में कृष्ण जी भगवान का चित्र है तो बहुत अच्छी बात है, Laddu Gopal जी है तो और भी अच्छी बात है, नहीं तो एक बाजार से चित्र आप ले आइए, उनको झूला में बैठाइए, या छोटे से Laddu Gopal जी उनको झूला में बैठाइए, उनको बहुत ही रंगीन सुंदर बेहतरीन वस्त्र पहनाइए और शाम के समय रात को उनका पंच अमृत से स्नान कराइए और साथ में फिर जल से स्नान कराइए। उसके बाद फिर उनको नए वस्त्र पहना करके उनके जन्म उत्सव की खुशी मनाइए। फिर आप जोत दीपक जलाइए। अगर आप सक्षम हैं तो आप उस दिन उपवास रखिए। अगर किसी भी तरह की आपको अस्वस्थ ना हो तो ही व्रत रखें, और साथ में अगर व्रत नहीं रख सकते हैं तो किसी निर्धन आदमी को अपने हिस्से का भोजन आप दान करें, आपका व्रत अपने आप लग जाएगा। अब ऐसा क्या करें कि गरीबी यानी तकलीफ पीड़ा वाले लोग कैसे धनवान बने जिससे कि उनकी गरीबी दूर हो। देखिए, कृष्ण जी भगवान के मित्र थे सुदामा। जब सुदामा यही कहता था कि मेरा यार कृष्ण जी है, तब तक वो गरीबी स्थिति में रहे। जब उनकी धर्मपत्नी ने कहा कि आप अपने मित्र से जाके मिलिए तो आपकी समस्या का हल होगा, जब वो गए तब उनकी समस्या का हल हुआ। कैसे गए? उनकी धर्मपत्नी ने कुछ चावल एक लाल रंग के कपड़े में अंगोछे में बांध करके दिए, और जब वो कृष्ण जी भगवान जी के पास गए, उन्होंने चावल उनको भेंट किया, तो कृष्ण जी भगवान ने उनको बहुत ही सुंदर नगरी का राजा बना दिया।
देखिए, उसी दिन से ये सूत्र उठाया गया है कि आप भगवान के पास जाएं यानी मंदिर जाएं और अपने मन की बात कहें। देखिए, भगवान से और मंदिर से ही आप कुछ मांग सकते हैं, अन्यथा नहीं। अब आप क्या करें, मैं एक अद्भुत उपाय और आपको बताता हूँ। अगर किसी भी जातक का विवाह नहीं हो रहा या किसी भी तरह अस्वस्थ है तो उस दिन आप थोड़ी सी खीर बनाएं और उसमें केसर और मिश्री जरूर डालें, यानी चीनी ना डालें। आप मिश्री वाली खीर और केसर डाल के आप बनाइए और वो कृष्ण जी भगवान को भोग लगा के गरीब लोगों में वितरण कीजिए। आपकी गरीबी भी दूर होगी, आपका विवाह भी होगा और निश्चित तौर पे आपकी बीमारियां खत्म होंगी। अब आपको एक अद्भुत विषय बताते हैं जिससे Janmashtami का अर्थ आपके समझ में आए। देखिए, नारायण भगवान ने भी जन्म लिया तो जेल के अंदर लिया। अगर कोई कोर्ट कचहरी अदालत का केस आपके ऊपर चल रहा है और किसी भी तरह से आप परेशान हैं, तारीख पे तारीख लग रही है, तो एक अद्भुत प्रयोग करें, निश्चित आपको जेल से राहत मिलेगी या कोर्ट कचहरी अदालत से राहत मिलेगी। आप उस दिन एक भोजपत्र ले लीजिए, भोजपत्र पे अपनी समस्या लिखिए, उसी में थोड़ा कपूर रख दीजिए और रात को सही 12 बजे वो भोजपत्र एक मिट्टी के बर्तन में रख करके आप भगवान का स्मरण करते हुए उसमें माचिस मार दीजिए। जैसे वो भोजपत्र जलेगा कपूर के साथ, वैसे ही आपकी सारी समस्याएं खत्म होंगी। और सके आप लोगों से अगर पूरे दिन बैठ करके आप ओम नमो नारायण भगवते वासुदेव का जाप करें और किसी को संतान नहीं हो रहा है तो किसी भी विद्वान पंडितों से उस दिन गोपाल सेक्स का पाठ कराएं, निश्चित आपको संतान का योग बनेगा। अगर आपसे संभव हो तो आप भगवान जी को विष्णु सहस्त्र का पाठ किसी भी विद्वान पंडित जी से 5 पाठ, 11 पाठ, 21 पाठ कराएं। अगर अगर सारी रात की ये व्यवस्था हो जाए, पूरी रात Janmashtami वाले दिन अगर 5 पंडित बैठ के आपके नाम से विष्णु सहस्त्र का पाठ करें तो आपका संपूर्ण कष्ट खत्म और पूरा साल आपका बहुत बेहतरीन निकलेगा। आशा है विषय समझ में आया होगा। आप सभी को राम राम।